छात्रों, जैसा कि आपको पता है रात्रि के आठ बजे इस समय आप पढ़ रहे हैं सुपर टेट, सी टेट और यूपी टेट की कंबाइंड क्लास। तो उसी क्रम में चलिए आगे बढ़ते हैं। ऊपर साइड मैंने क्वेश्चन लिखा, आपको दिख रहा होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सभी क्वेश्चन है जो कि आपकी परीक्षाओं में कई बार पूछे गए हैं, तो उन्हीं में से कुछ चुनिंदा क्वेश्चन लेकर के हम आए हैं आपके लिए। बहुत से छात्र जुड़ गए हैं, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को। गुड इवनिंग सभी को। आकांक्षा पटेल जी गुड इवनिंग, अनुपम, विनीता, सुधांशु, सौरभ, राघवेंद्र, सभी को गुड इवनिंग। चलिए फिर हम आगे बढ़ते हैं क्लास में। आ, कुछ छात्रों के नाम हम नहीं बोल पा रहे हैं, उनका देखिए कमेंट हाइड हो रहा है, तो कोई बात नहीं है। Shekhar Awasthi ji good evening, good evening. जो नए छात्र जुड़े हैं सभी को गुड इवनिंग। अनंत जी आपको भी गुड इवनिंग। देखिए ये क्वेश्चन है, कह रहा है इसमें से इसका मान क्या होगा। ऐसे ही आपके एग्जाम में आते हैं जिनमें आपको ऑप्शन दिए जाते हैं। ऑप्शन लिखिए तीन बटा सात और तीन इंटू छः बटा सात, ऐसे ऐसे ऑप्शन आपको पेपर में मिल जाएंगे। देखो समझो, इनमें से कोई एक ही ऑप्शन सही होगा जो कि आपको सेलेक्ट करना है। आप लोग में से कोई सबसे पहले आंसर बताएगा? चलिए भाई कोई बता दो, एनीवन जल्दी से। Four one upon seven and five upon one seven. ये देखिए इनको हल करना बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है भाई, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अगर आपने कभी क्वेश्चन हल किए हैं तो आप कर ले जाएंगे। देखिए हर सवाल की ट्रिक नहीं होती, बहुत से बच्चे कमेंट करते हैं ट्रिक के बारे में, तो मैं ट्रिक बताऊंगा, लेकिन जहां पर ट्रिक का काम है, जहां पर ट्रिक लगने वाली वहीं पे बताऊंगा, ठीक ना भैया, समझ रहे हो ना बच्चा आप लोग। चलो तो अब आप हमारा मतलब समझो जो करना है। इनको हल करना बहुत ही आसान है, आपको पता है हमें सिर्फ आंसर निकालने हैं, चूंकि हम कंपटीशन का एग्जाम के लिए इसको अगर कर रहे हैं तो ऐसे आप इसे करेंगे। सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस माइनस एक बटा सात, यानी ये सत्ताईस बटा सात आएगा भाई, ठीक है। आप इसमें भाग करोगे, सात चौक अट्ठाईस, सात त्रिक इक्कीस, हाँ सात त्रिक इक्कीस, छः बचेगा, यानी तीन और छः बटा सात ये आएगा। ऑप्शन नंबर की बात करें तो बी वाला करेक्ट हो जाएगा, है ना, कितना सही। अभी भी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हैं। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्यान देना, बहुत ही जो इजी सवाल है उनको पहले करेंगे, फिर कुछ डिफिकल्ट क्वेश्चन भी मैंने लिए हैं उनको बाद में करेंगे। लिखिए, निम्न में कौन सी भिन्न सबसे छोटी है। सवाल इधर साइड में लिख लो आप लोग, दिख तो रहा है ना, इधर साइड में मैं सवाल लिख रहा हूं। लिखिए, निम्न में कौन सी भिन्न सबसे छोटी है। क्वेश्चन लिखो इधर साइड में।
क्वेश्चन नंबर आपका दूसरा है आज का, मान लो। लिखो भाई, निम्न में कौन सी भिन्न, सभी बच्चे सवाल लिखेंगे, जरूर लिखेंगे, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। कौन सी भिन्न सबसे छोटी है? देखो अगर आप सवाल लिखोगे ज़्यादा बेहतर होगा, ठीक है। ऑप्शन देखिए दिया गया है आपको, मैंने भिन्न के बारे में अच्छे से पढ़ा दिया है, आपने कई बार पढ़ भी लिया है, है ना, पढ़े हो ना भैया? किसी को कोई दिक्कत होगा नहीं संकोच आप बता देना। देखो अब समझो, ऑप्शन दिए हैं, मैं उनको दिखा देता हूँ। लिखो नाइन्टी नाइन अपन हंड्रेड, पहला ऑप्शन है नाइन्टी नाइन अपन हंड्रेड, दूसरा है सिक्सटी एट अपन सिक्सटी नाइन। चलो जल्दी लिखो भाई, फटाफट लिख लो बच्चा, आप लोग लिखो, जल्दी करो भाई, बताओ इसमें से कौन है ना। Khushboo Yadav ji good evening, Naval Patel ji good evening बच्चा, सभी को गुड इवनिंग। मैं इधर क्वेश्चन लिखता हूँ, आप लोग देखो। आ, सामने मुझे बढ़ना पड़ता है, ये गंदा है, रहने दो। चलो twenty four and twenty five and ये है टेन अपान इलेवन। चलो बताओ, ट्राई करो, जल्दी करो भैया, जल्दी करो भाई। रविशंकर, खुशबू, अनंत, नवल, संध्या सिंह, शेखर, मोहित, सभी को बहुत बहुत थैंक यू, दिल से धन्यवाद। और ये क्लास रात को आठ बजे से हर दिन चलती है, रात्रि को आठ बजे से, याद रखना, ठीक है ना। रात्रि के आठ बजे से हर दिन चलती है ये क्लास, तो याद रखना आप लोग, ठीक है। चलो इनमें अगर हम बात करें कौन सी छोटी है, इसका मतलब होगा ये नाइन्टी नाइन ना भाई, दशमलव में चेंज करोगे तभी होगा ना, हाँ यही होगा ना। इसके बाद अगर आगे बात करें, सभी का मान लिख लो फटाफट। जी नहीं ठंडा नहीं लग रहा है यहाँ पे भैया, व्यवस्था ऐसी कुछ, इसलिए ठंडा नहीं लग रहा है कमरे में, आप लोग उसके लिए ना परेशान रहो। चलो ठीक है, अब इनको सबको डेसिमल में चेंज करो ना यार। देखो ए नंबर आ गया संध्या सिंह का, बिल्कुल बहुत अच्छे बच्चे, बहुत अच्छे, वेरी गुड। इसका ऑप्शन नंबर डी होगा, सबसे छोटी भिन्न ये होगी। ये सबसे छोटी क्यों होगी पता है? ये क्योंकि दस में ग्यारह का भाग करेंगे, ऊपर दशमलव बढ़ाएंगे, जीरो उतारेंगे, ग्यारह नौ निन्यानवे घटाओगे वन आएगा, तो फिर से अगर आप जीरो उतारोगे मतलब आपका ये नब्बे पैसा लगभग आएगा ना, लगभग नब्बे पैसा आएगा, है ना। कितना आएगा? नब्बे पैसा।
कितना आएगा? नब्बे पैसा आएगा। इसमें से अगर आप देखो तो और भिन्न जो है इनके मान अलग अलग आएंगे, है ना, इनके और सभी के मान अलग अलग आएंगे। अगर आप देखो करके तो मुझे बताओ करके, चलो इनको भाग कर लोगे ना बच्चा, कर लोगे ना। इसका मान लगभग अट्ठानवे आएगा और इसका लगभग 0.96 आएगा। ये सभी अलग अलग वैल्यू आएंगे। तो सबसे बड़ा कौन होगा? सबसे बड़ा अगर बात करें तो ये भिन्न है, सबसे छोटी ये भिन्न है। क्या खाते हैं? देखिए संध्या सिंह, हम कुछ अलग चीज़ नहीं खाते, जो आप लोग खाते हैं वही हम भी खाते हैं, ठीक है। मतलब वही देसी भाषा में बोलें तो दाल भात रोटी, और अगर अच्छे से बोलें आप लोग की लैंग्वेज में तो दाल चावल रोटी और क्या। हो गया ना, समझ में आया? अंजलि साहू, दांत बहुत निकल रहा है आपका, थोड़ा देखिए तो। चलिए हाँ तुम लोग बता दो सबसे। हाँ चलो देखो इधर साइड में ये हो गए ना आपके। अब अगला क्वेश्चन ध्यान दीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सब बहुत इजी इजी है, लेकिन ये क्वेश्चन में पूछे जाते हैं सीटेट SUPER TET वाले में, ठीक है। ये पूछे जाते हैं और पूछे गए सवाल हैं। ये दो क्वेश्चन आपके तीन हो गए, जो भी आप लिख लो जो भी दिख रहा है। उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आ, हमारे पास क्वेश्चन है लेकिन वो पीडीएफ फाइल में है, मुझे उनको देखना पड़ता है, फिर आपको लिखाना पड़ता है। तो चलो भैया देखने दो कहाँ पे है ये, कौन सा नंबर, ट्वेंटी सिक्स नंबर। अब हम और बताएंगे आपको, क्योंकि क्वेश्चन तो बहुत सारे हैं लेकिन सब नहीं बताएंगे। माइनस पाँच बटा सात में से क्या घटाया जाए कि माइनस वन प्राप्त हो जाए? चलो बताओ सभी बच्चे, बताओ क्वेश्चन लिखो। माइनस पाँच बटा सात में क्या घटाया जाए कि, कि जल्दी लिखो, माइनस पाँच बटा सात में क्या घटाया जाए कि माइनस वन हो जाए? जल्दी बताओ, फटाफट बताओ भाई, सभी बच्चे कोशिश करोगे, जल्दी करो। जी बिल्कुल, इतने इजी क्वेश्चन ये UPTET CTET SUPER TET में पूछे जाते हैं, ये पूछे गए सवाल हैं ऐसे ही, लेकिन ये इजी नहीं है। वहाँ पे आपको बहुत कम टाइम मिलता है। ये जो एग्जाम देने जाते हैं उनसे पूछो कितना इजी है, ठीक है। ये भाग देना, उनको समझना, ये देखने में आपको यहाँ इजी लग रहा है बस। ऑप्शन लिखो, minus two upon seven, Four upon seven minus four upon seven and two upon seven. ये इजी नहीं है भैया, एग्जाम में जो जाते हैं उनसे पूछो उन पे क्या गुजरती है। मोहम्मद अल्फाज आलम बच्चा एकदम क्लियर दिख रहा बाबू, मैं खुद देख रहा हूँ। आप क्वालिटी चेंज करिए सेटिंग से, ठीक है। अपनी मोबाइल की जो वीडियो चल रहा है ना, यूट्यूब पे सेटिंग होती है, उसको वहाँ से चेंज करिए, फिर आपको बेहतर दिखेगा, मस्त दिखेगा। चलिए उधर का क्वेश्चन नोट करिए, इधर साइड में मिटा रहा हूँ, इसलिए मैंने दो इसमें भाग कर लिए बोर्ड में। और हमारी कोशिश है जल्दी से आपका ये क्लास कैमरा से होने लगेगी, अच्छी क्वालिटी के कैमरा से। कैमरा आ गया लेकिन अभी उसका सेटअप नहीं बन पाया पूरा, इस वजह से टाइम लग रहा है, ठीक है ना। तो जल्दी ही क्लास चलेगी। नवल पंत जी बिल्कुल। चलिए ये हो गए question number four. Question number four देखिए, ध्यान दीजिए क्या कहता है। हाँ इसमें तो आप लोग जवाब दो पहले ना। देखो समझो, कह रहा है इसमें से क्या घटाया जाए कि माइनस वन हो जाए। देखो समझो, अगर मैं आपसे बोलूं कि ये बताओ बच्चा नौ में से क्या घटाया जाए कि मान लो छः हो जाए, तो आपको पता है क्या होगा? जल्दी बताओ, कोशिश करो एक बार। और हाँ, ये क्लास हर दिन शेयर नहीं हो पाती व्हाट्सएप पे, इस वजह से आप लोग परेशान ना हुआ करो भाई। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जो नए बच्चे हैं, और क्लास को लाइक भी करो ना यार। क्लास को लाइक करना तो आपका कर्तव्य है ना बाबू, जिससे कि हम हर दिन पढ़ा सकें अच्छे से ढंग से, इसलिए आप लोग लाइक जरूर करें, टाइम ना वेस्ट करें। चलिए, हम सबको पता है इसमें से तीन घटाएंगे तो छः हो जाएगा, ये पता है। लेकिन अगर सोचिए कि हमको ना पता हो, हमें नहीं पता कि इसमें से क्या घटाएं, तो क्या करोगे? ऐसी स्थिति में मान लो हम इस पे यक्स मानेंगे या ए मान लो, चलो ए, तो ये आपका माइनस ए बराबर क्या हो जाएगा, छः माइनस नौ माइनस ए बराबर माइनस तीन, यानी ए बराबर तीन, ये प्लस हो जाएगा। बात समझ में आई ना? तो हम वैसे यहाँ पे मानेंगे, माना कि माइनस पाँच बटा सात में से हम ए घटा लें तो माइनस वन हो जाता है। बस इसी का तो आंसर निकाल देना है। ये लो minus A equal minus one, ये इधर जाएगा पूरा पूरा प्लस हो जाएगा पाँच बटा सात। इनको जोड़ घटा लो, माइनस ए ये minus seven plus five upon seven equal minus दो बटा सात, कितना आएगा? माइनस टू अपान सेवन आएगा। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। अमन जी आ रहा समझ में? संध्या सिंह समझ में आ रहा भैया? रविशंकर समझ में आ रहा है? देखो आप लोग बोलने लगे, मुझे भी ठंडी लगने लगी अब। अभी आप लोग कह रहे हो ना कि आपको ठंडी नहीं लगती है, अरे वो शाम के टाइम में नहा लिए थे ना हम, इस वजह से ठंडी नहीं लग रही थी, अब लगेगा ना धीरे धीरे। अरे हम भी इंसान ही हैं यार। चलो लिखो, हो गए ना इतना। चूंकि ये क्लास चल रही है, जो बाद में बच्चे देखेंगे उनको बता दें, आज है 10 दिसंबर 2020, तो भैया दिसंबर के महीने में तो ठंडी होती है ना। चलिए ये हो गया, इसको मैं मिटा देता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन इधर साइड में लिखेंगे हम। क्वेश्चन आप देख रहे हो, सोल्यूशन मैंने मिटा दिया। जो बच्चे नहीं लिख पाते वो वीडियो को बैक करके देखें और लिखें, या फिर आप एक काम करो, स्क्रीनशॉट ले लो भैया। स्क्रीनशॉट लेना हर कोई जानता है, आप सभी टेक्निकल दुनिया से हो ना। चलिए, और हाँ, कॉपी किताब लेके बैठेंगे तो बेहतर होगा, पढ़ाई अच्छी होगी, इसलिए कॉपी किताब लेके बैठिए, खाली हाथ तमाशा मत देखिए, जो बात बताएं उसको सुनिए। अगले सवाल पे चलो बढ़ते हैं। ये आपके क्वेश्चन इतने हो चुके हैं बच्चा, ट्वेंटी सिक्स। अब जो क्वेश्चन है वो थोड़े बड़े होंगे, थोड़े बड़े होंगे। कह रहा है वो न्यूनतम भिन्न क्या है जिसे, लिखो, वो न्यूनतम भिन्न क्या है जिसे, क्वेश्चन क्या है देखो, क्वेश्चन क्या है देखो, आ, चार नंबर है, कुछ भी लिखो। वह न्यूनतम भिन्न क्या है, सवाल समझिए, क्या है जिसे, बहुत ही ध्यान से सवाल देखो, ठीक है। वह न्यूनतम भिन्न क्या है जिसे four into three upon seven minus, जिसे four into three upon seven minus three into five upon nine. इसके आगे देखिए, संध्या सिंह पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, नहीं तो आप ब्लॉक हो जाएंगी, बस देर नहीं लगेगा, हाँ? पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। Plus eleven into five upon twenty one से घटाने पर एक पूर्णांक परिणाम देगा। बताइए, बताइए, से घटाने पर, घटाने पर एक पूर्णांक परिणाम देगा। जल्दी करो, बताओ क्या होगा वो न्यूनतम भिन्न, चलो जल्दी बताओ। एक पूर्णांक परिणाम देगा। देखिए ऑप्शन देखिए, ध्यान दीजिए, ऑप्शन आपके सामने मैं दे रहा हूं, एक बटा तीन, एक बटा नौ, एक बटा सात एंड एक बटा छः। चलिए जल्दी करिए, फटाफट बताइए क्या होगा वो न्यूनतम भिन्न जिसे इनमें से घटाने पर एक पूर्णांक परिणाम देगा। पहला नंबर तो हमें ये नहीं पता कि ये है क्या, है ना, बताओ, नहीं पता ना, तो पहले वो चीज़ तो हम निकालेंगे ना कि क्या है वो नंबर। चलिए अब ध्यान दीजिए, इन बातों पे समझने की कोशिश करिए। जो भी साथी इस क्लास को रेगुलर पढ़ना चाहते हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, और हाँ अभी मैं नंबर दिखाऊंगा उस पर कांटेक्ट करें अगर उनको क्लास नहीं मिलती तो, लेकिन क्लास को पूरा देखो। चलो समझो, पहले हम दी गई भिन्न को समझेंगे क्या कह रहा है। ये है four three upon seven three five upon nine plus eleven five upon twenty one. कह रहा है इसमें से घटाने पर, पहले हम इनको जोड़ेंगे, इनको हल करेंगे, तो इनमें पूर्णांक अलग जोड़ लेंगे और जो अपूर्णांक है उनको अलग कर लेंगे, ठीक है ना बच्चा, तो किसी को कोई मुसीबत नहीं ना। चलो ये फोर और ये माइनस का चिन्ह है तो माइनस थ्री और ये प्लस का इलेवन, ये अलग कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद ये इंटू में है ना, सब इंटू में है ना, तो क्या करोगे आप, ये अलग कर लिया हमने इलेवन, इसमें का थ्री, इसमें का फोर, इनको प्लस करके अब इनको सब अलग कर लो, थ्री अपान सेवन, और ये देखो माइनस का चिन्ह था तो आप माइनस ही तो लगाओगे ना भाई, माइनस का था तो माइनस का फाइव बाई नाइन, यहाँ पे प्लस का था फाइव अपान ट्वेंटी वन। ये दोनों को अलग अलग जोड़ें या एक में जोड़ें मतलब वही आएगा, लेकिन अगर एक में जोड़ते हैं ये तिरछा गुणा चार सत्ते अट्ठाईस तीन इकतीस बटा सात नौ त्रिक सत्ताईस, तो ये बड़ा हो जाएगा, इस तरह से थोड़ा लॉन्ग हो जाएगा। ऐसे करोगे ग्यारह चार पंद्रह में से तीन घटाओगे ये बारह आ जाएगा, और प्लस इनको जोड़ोगे बच्चा आपको पता है इनका सबका एलसीएम लोगे, आ, तीन से काटोगे तीन त्रिका नौ, तीन सते इक्कीस, कितनी बार एलसीएम आएगा भाई बताओ, जल्दी करो, इनका एलसीएम कितना आएगा बोलो, चलो फटाफट करो भाई, ये दूसरा मार्कर ले लेता हूँ। इनका एलसीएम आएगा सिक्सटी थ्री, तिरसठ आएगा, एलसीएम तिरसठ आएगा बाबू। सात से भाग करोगे सात नवाई तिरसठ और नौ त्रिक ये सत्ताईस, माइनस नौ सते तिरसठ, सात पचे पैंतीस, तीन आएगा तो प्लस ये पंद्रह, प्लस प्लस जुड़ जाएंगे। ये ट्वेल्व ऐसे लिखे रहना बगल में, इस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, इनको हल करो तो ये सात पाँच बारह का दो हासिल एक दो एक तीन एक चार माइनस पैंतीस, हाँ ठीक है, ये तिरसठ। समझ में आ रहा ना, इतना कोई दिक्कत नहीं ना किसी को। नीचे नहीं दिखेगा तो बता देना, पूरा दिख रहा ना क्लियर। वन अपान नाइन आएगा। ऋषभ जी बहुत बहुत थैंक यू आपको जुड़ने के लिए, और खुश रहिए, तरक्की करिए, आगे बढ़िए, लेकिन मेहनत करिए। हाँ चलिए अब इधर साइड में देखो, ये घटा लोगे इनमें से बच्चा तो पाँच दो सात आएगा, तो ये हो जाएगा twelve plus seven upon sixty three. चूँकि ये अलग है भिन्न तो इसे हम काट भी सकते हैं, सात एकम सात, सात नवाई तिरसठ। हमें एक सवाल में क्या करना था, कह रहा था कि ये जो भिन्न दी गई है इसमें से कौन सी संख्या घटाएं कि एक पूर्णांक परिणाम मिले। पूर्णांक मतलब जो भिन्न के रूप में ना हो, ठीक है, बात समझ में आ रही ना। एक पूर्णांक परिणाम मिलना है तो पूर्णांक तो हमें ये ट्वेल्व मिला है, लेकिन इसमें वन अपान नाइन जबरदस्ती इसके साथ में लटका हुआ है, तो अगर वन अपान नाइन नहीं होगा तो ये एक पूर्णांक है, तो अतः इसका आंसर हो जाएगा, इसमें से अगर हम वन अपान नाइन घटा दें तो एक पूर्णांक परिणाम आएगा और वो पूर्णांक होगा बारह। ऑप्शन में से देखो तो वन अपान नाइन करेक्ट है। समझ में आया ना? लिख लीजिए, मैं सामने से हट गया हूँ, आप लोग छाप लो बच्चा जल्दी से बाबू, छाप लो फटाफट और फिर चलो आगे, जल्दी करो। हाँ चलो ठीक है, अगर कोई सवाल है तो बताइए। हो गया ना? चलो अंकिता मौर्य जी बहुत बहुत धन्यवाद आपको क्लास में जुड़ने के लिए। तो बच्चों आज की क्लास यहीं पे बंद करें फिर। वैसे एक क्वेश्चन अभी और बचा था, ज़रूरी था यार, चलो मैं उसको भी बता ही देता हूँ, नहीं बंद करूँगा चूँकि बहुत दिन से मैं सोच रहा हूँ, थोड़ा बड़ा सवाल है। चलो सवाल लिखो फटाफट लिखो भाई, पहले एक कमेंट करके बताओ सभी लिख रहे हो क्वेश्चन कि नहीं, जल्दी करो बताओ, लिख रहे हो कि नहीं लिख रहे हो? हाँ देखो अगर लिखोगे बाबू ना तो बहुत मज़ा आएगा, नहीं लिखोगे तो फिर नहीं मज़ा आएगा, जान लो। और अगर आपको कोई डिजिटल बोर्ड पे भी दिखा दे ना, जो दिखा देते हैं लोग एक बार में ना फ्लैश कर देते हैं, उसमें भी अगर आप लिखोगे नहीं तो समझ में नहीं आएगा, अगर नोट करोगे तभी समझ में आएगा। असफा परवीन समझ में आ रहा है ना? चलिए असफा परवीन, ये शायद हमें लगता है आपने प्रीमियम कोर्स भी लिया है ना, दोनों कोर्स लिया ना आपने। चलिए सवाल लिखिए, दो भिन्नों के हर पाँच व सात हैं। क्वेश्चन लिखिए अगला, जो भी नंबर हो डाल दीजिए, मुझे नहीं याद है। दो भिन्नों के हर पाँच व सात हैं, इन भिन्नों का योग forty one upon thirty five है। इन भिन्नों का योग लिखो फटाफट, forty one upon thirty five है।
दिख तो रहा है ना? किसी को कोई समस्या है तो बता देना, अगर साइड में कटेगा तो बता देना, टेंशन नहीं लेना। हाँ? चलो एक सेकंड रुक जाओ भाई। आ, योग इतना है ना, हो गया। ये मैं थोड़ा चार्जिंग में लगा दूं, सिस्टम मेरा गड़बड़ा रहा है फ़ोन का कुछ। हाँ चलो ठीक है, ओके। क्या है, भिन्नों का योग इतना है। आगे क्या कहता है ये, कह रहा उनके अंशों को बदलने पर भिन्नों का योग, नीचे लिखो, अंशों को बदलने पर, चेंज करने पर भिन्नों का योग कितना हो जाता है भाई, 43 अपान थर्टी फाइव हो जाता है। 43 अपान थर्टी फाइव हो जाता है। तो वह भिन्ने बताइए जिनका योग दिया है। चलो जल्दी करो, फटाफट फटाफट बताओ भाई, वो भिन्ने कौन सी हैं जिनका योग इस तरह से करने पे इस तरह से बदलता जैसे सवाल में दिया है। आप लोग देखो ऑप्शन के लिए परेशान हो तो मैं ऑप्शन लिख रहा हूं अभी, बस कुछ ही सेकंड का इंतजार। चलिए देखो ऑप्शन क्या कहता है, ऑप्शन लिख लो भाई साहब, ऑप्शन ले लो, चलो दे रहा हूं, पहले आप समझिए समझिए समझिए, कोशिश करिए। हाँ ऑप्शन कितने हैं लिखो लिखो, दो भिन्न है ना यहाँ पे। पहला है तीन बटा पाँच और चार बटा सात, तीन बटा पाँच, चार बटा सात, एक बटा पाँच, दो बटा सात, तीन बटा सात, एक बटा तीन, दो बटा नौ और एक बटा आठ। देखो पहले सवाल समझना है भाई, हाँ बहुत ही प्यार से समझना। सवाल क्या कह रहा है, जैसा ये कह रहा है वैसा ही हमें करना है, बिल्कुल कुछ भी नया नहीं करना है। हाँ चलो अब समझो, यहाँ पे समझो क्या कह रहा है। कह रहा है कि दो भिन्नों का हर पाँच व सात है, इन भिन्नों का योग forty one upon thirty five है, इनके अंशों को परस्पर बदलने पर भिन्नों का योग बदल जाता है। लेकिन हमें भिन्न तो नहीं पता है, हमें अंश के बारे में तो कहीं कुछ दिया नहीं, सिर्फ हर दिया है। हम क्या करेंगे, मानेंगे। हाँ मानना math में बहुत बड़ी बात है। नीचे यहाँ लिखो, माना भिन्नों के अंश भिन्नों के अंश यक्स तथा वाई हैं। भाई दो भिन्न हैं तो एक का एक्स मानोगे एक का वाई, तब भिन्ने, तब भिन्ने क्या हो जाएंगी? देखो पहला हर दिया है दूसरा हर भी दिया है, तो भिन्ने x upon five and five oh sorry y upon seven हो जाएंगी। चूंकि ये कंपटीशन का है तो मैं इसमें बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं बताऊंगा, कोई मतलब नहीं, सिर्फ आंसर निकालना हम लोग को, तो कोशिश करेंगे जल्दी से जल्दी हो जाए। तो कह रहा है कि इन भिन्नों का योग forty one upon thirty five है, जो फ्रैक्शन बनेंगे बाबू यक्स अपान फाइव बनेंगे प्लस वाई अपान सेवन बनेंगे, इनका योग इतना है। ये आपका, इनको आगे थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके ही क्वेश्चन नंबर फर्स्ट बना दोगे तो सात एक्स प्लस ये पाँच वाई और ये नीचे हो जाएंगे पैंतीस बराबर इकतालीस बटा पैंतीस। ठीक है, इसमें किसी को कोई झंझट झपड़ा नहीं होना चाहिए, फटाफट लिख लो, जल्दी करो। हाँ ठीक है, चलो अब इनका क्रॉस मल्टीपल करोगे, एक प्रकार से ये जान लो ये अलग अलग दिशा में जाएंगे। पैंतीस से पैंतीस काट दो आप, seven x plus five y बराबर फोर्टी वन, यही होगा इक्वेशन नंबर फर्स्ट। जल्दी करिए, ये फर्स्ट नंबर इक्वेशन हो गया। ठीक है, अब इतना तो पहली शर्त में हो गया। दूसरी कंडीशन है कि अंशों को बदलने पर भिन्नों का योग ये forty three upon thirty five हो जाता है। तो मैं इधर साइड में हल कर देता हूँ, दिख तो रहा है ना आपको? चलिए इधर साइड में हल कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। इसको बेसिक तो लगाना नहीं, चूंकि हमें जल्दी से जल्दी आंसर फाइंड करने हैं। तो अगर हम बदल देंगे इनको तो ये y की जगह पे आ जाएंगे और यक्स जो है इधर का उधर हो जाएंगे ना। ये सिर्फ अंश बदलना है, हर नहीं बदलना है। इनका योगफल भाई फोर्टी थ्री अपान ये थर्टी फाइव हो जाता बाबू। यहाँ से भी क्रॉस मल्टीपल करोगे आपका ये seven y plus five x बराबर फोर्टी थ्री बचेगा, समीकरण दो हो गया, क्योंकि पैंतीस पैंतीस कट जाएगा, है ना। बात समझ में आ रही ना? चूंकि ये कंपटीशन की math है तो मैं इसको एक स्टेप स्टेप करने का बताऊं कोई मतलब नहीं है। अब दोनों इक्वेशन को लेके हल करोगे, समीकरण एक एंड समीकरण दो से, ठीक है। समीकरण एक और समीकरण दो को लेके हल करोगे, आपको मान निकल जाएंगे, एक्स और वाई के मिल जाएंगे और फिर आसानी से आप हल कर लोगे, है ना भैया। चलो देखो अब हम समझाने की कोशिश करेंगे आपको, फटाफट इनको लिखो, जल्दी करो। हाँ समीकरण एक है seven x plus five y equal forty one, दूसरा है seven y plus five x equal forty three. इन दोनों को हल करने का मतलब हमें या तो यक्स वाला कट जाए या वाई वाला कट जाए और किसी एक का मान आ जाए, यही करना है, ठीक है। जिसे विलोपन विधि बोलते हैं, आपने सुना है कि प्रतिस्थापन विधि होती है, यहाँ पे विलोपन ही करेंगे हम, विलोप करेंगे, प्रतिस्थापन नहीं करेंगे। तो चलो समीकरण एक में अगर हम सात से गुणा कर दें और समीकरण दो में किससे कर दें, देखो यहाँ पे यार बराबर तो है लेकिन थोड़ा लफड़ा है इसमें। देखो ये यक्स के नीचे नहीं है, ये गड़बड़ है ना, इनको आप सीरियल में कर सकते हो, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ठीक है। सीरियल में कर सकते हो, समीकरण आप चेंजिंग कर सकते हो। ये फाइव एक्स और ये सेवन वाई हो जाएगा। अब देखो बच्चा, इसमें से एक को गायब करना है, या तो एक्स को गायब कर दो या वाई को गायब कर दो। गायब करने के लिए क्या करोगे, इनको गुणा करोगे किसी एक नंबर से, ठीक है। चलो जल्दी करके बताओ मुझे क्या करोगे, जल्दी करो। हाँ, समीकरण एक में अगर हम सात से गुणा कर दें, ओ सॉरी सात नहीं पाँच से, देखो यही पकड़ो, ये पाँच से एक में कर दो तो ये पैंतीस हो जाएगा, दूसरे में सात से कर दो। चलो जल्दी करो भैया, ये समीकरण एक है, ये समीकरण दो है। तो समीकरण एक में हम पाँच से गुणा करेंगे तो पाँच सत्ते पैंतीस यक्स धन ये पच्चीस वाई और बराबर ये पाँच एकम पाँच और पाँच चौका बीस, दो सौ पाँच। समीकरण दो में आप सात से करोगे बाबू तो ये पैंतीस एक्स और धन इसमें सात से इसमें भी करोगे तो उनचास वाई और ये सात से करोगे सात त्रिक इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस दो तीस इकतीस ना। फिर से देख लो, सात त्रिक इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस दो तीस, ओके ठीक है, तीन सौ एक आया। इनको घटा के मुझे आप ये बताओ कितना आएगा, जल्दी करो भैया फटाफट बताओ, मुझे तो लग रहा है कुछ गड़बड़ हो रहा है का, जल्दी करो। देखो दूसरा वाला मैं देख लेता हूँ क्या है। समीकरण दो में सात से गुणा हो रहा है, सात त्रिक इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, दो तीस, तीन सौ एक। इसमें पाँच से हो रहा है, पाँच एक कम पाँच, पाँच चौका बीस। चलो इसमें से जल्दी आप लोग मुझे करके बताओ एक्स और वाई के वैल्यू कितने आएंगे, कुछ गड़बड़ है तो बता देना फटाफट। हाँ चलो जल्दी करो, कोशिश करो फटाफट सभी बच्चे। समीकरण एक में सात से, हमने एक में तो सात से नहीं किया, हमने दो में सात से किया है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, नो प्रॉब्लम। जल्दी करो भैया, घटा के इनको बताओ कितना आएंगे। अगर इनको आपस में सब्ट्रैक्ट करोगे तो कितने आएंगे, जल्दी करो, फटाफट करो आप लोग, और फिर मुझे बता दो कितने आएंगे, कितने आएंगे भाई। चलो जो भी आएंगे देख लेते हैं, हम लोग इनको जोड़ लेंगे। वाई का मान चार आ रहा है, चलो ठीक है रविशंकर जी बहुत अच्छे बच्चे, ये कट जाएंगे, चिन्ह बदल जाएंगे इनके, इनके सबके चिन्ह बदल जाएंगे। ये माइनस का कितना आएगा, माइनस का चौबीस आएगा, और ये भी घट जाएगा बाबू, ये भी माइनस का आएगा। तो तीन सौ एक से दो सौ पाँच घटाओगे आप, ग्यारह से पाँच जाएगा छः, ये नौ बचेगा, नाइन्टी सिक्स आएगा। हाँ कितना आएगा भाई, नाइन्टी सिक्स वाई आएगा बाबू। यहाँ से वाई निकालोगे, दोनों माइनस है तो चार आ जाएगा, कितना आएगा, फोर आएगा ना। अब y का मान समीकरण एक में रख दो, कहीं भी रख दो, आपको x की वैल्यू आ जाएगी। रख के बताओ, जल्दी करो भाई, रख लो ना यार, उसमें कौन सी बड़ी बात है, रख लो ना। Y का मान चार रख दो, इसमें चार रखोगे पाँच चौका ये बीस हो जाएगा, उधर जाएगा घट जाएगा, घट जाएगा तीन आएगा ना, तीन आएगा ना, तो y का मान कितना आएगा, y का मान तीन आएगा। इस तरह से आपकी जो भिन्नें बन जाएंगी भैया, पहली भिन्न बनेगी, सॉरी x का मान तीन आएगा, x का मान तीन आएगा ना, तो पहली भिन्न जो यक्स बटा पाँच बनी थी वो तीन बटा पाँच हो जाएगी, दूसरी भिन्न जो y बटा सात बनी थी वो चार बटा सात हो जाएगी। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, है ना सही, समझ में आ रहा ना? लिख लीजिए फटाफट, लिख लीजिए, जल्दी करिए, देर नहीं करिए। चलो भैया जल्दी करो, गो फास्ट। तो आज की क्लास का टाइम भी ओवर हो चुका है, आप लोग इस क्लास को शेयर जरूर किया करिए, और हाँ डेली रेगुलर क्लास देखेंगे तो सब कुछ समझ में आएंगी बातें। अब इस तरह के सवाल का कोई ट्रिक नहीं है, इसका कोई ट्रिक नहीं कि मैं आपको ऐसे बता दूं कि आप चुटकी में कर लो। तो आज की ये क्लास यहीं पे ख़त्म होती है। हर दिन ये क्लास रात के आठ बजे से होती, कभी कभार लेट लपेट हो जाता है, उसके लिए माफ़ी चाहते हैं, और कभी कभी आपको अक्सर वीडियो मिल जाते हैं तो आप उसको भी देखा करिए भैया, उसमें भी मेहनत लगती है ना यार बाबू, ठीक है। ये मत सोचा करो कि वीडियो में नहीं मज़ा आता है। बहुत बहुत धन्यवाद आपको दिल से। आप इस क्लास को शेयर जरूर करिए, एक बार फिर से देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। तो बंद करते हैं आज की क्लास। नौ बजे से लाइव होगी PVR study इलाहाबाद पे, सभी बच्चे आना रात नौ बजे से।